आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे phrase, clause और सेंटेंस के बीच में डिफरेंस क्या होता है। कभी कभी आप लोग सोचते हो कि देखने में ये clause लग रहा है या देखने में सेंटेंस लग रहा है या फिर देखने में ये मुझे phrase लग रहा है, तो होता वो कुछ और है। तो इन तीनों डिफरेंस क्या है और इनको बहुत ही बारीकी से हम लोग अभी आगे सीखेंगे एक एक चीज़ को। दस तरीके के phrases होते हैं वो देखेंगे, तीन टाइप की clauses होती हैं, चार टाइप की होती है, पांच टाइप की जो भी होती है वो भी हम लोग आगे देखेंगे। और सेंटेंसेस लगभग मैं थर्टीन टाइप्स के तेरह तरीके बताए मैंने, स्टार्टिंग की वीडियो से आप देख लेना। तो डिस्कस करते हैं आज हम लोग phrase, clause और सेंटेंस के बीच में डिफरेंस। एक चीज़ और है, अगर आपको कोई डाउट है, अगर किसी चीज़ के ऊपर आपको डाउट है, पूछना है, तो आप या तो फेसबुक Uphaar Classes करके नीचे दिया है देख लेना कमेंट बॉक्स में, या फिर आप इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर सकते हो। जैसे आप व्हाट्सएप नंबर मांगते हो ना, आप वैसे वहाँ पे सब कुछ कर सकते हो, इसकी कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ पे डिस्कस हम लोग कर सकते हैं। अगर कोई बात पूछनी तो वहाँ पे पूछ सकते हो, बकाया का आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हो। केवल डाउट के लिए मैं बता रहा हूँ, बातचीत करनी तो यूट्यूब से भी हो जाती है या कमेंट बॉक्स से, अदरवाइज आप मुझसे फेसबुक या इंस्टाग्राम से बातचीत कर सकते हो। चलिए देखते हैं। अगर मैं बात करूँ phrase की, तो phrase की डेफिनेशन है a group of words that make a sense, शब्दों का समूह जो एक सेंस निकाले कहलाता है phrase. लेकिन इसमें इतना याद रखना है, इसमें सब्जेक्ट नहीं होता है, इसमें वर्ब हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, बस सब्जेक्ट नहीं होगा। जहां पर सब्जेक्ट ना हो लेकिन ग्रुप ऑफ WORDS हो, वो कहलाता है आपका phrase. जैसे कि the clock, यहाँ पर इज और आएगा, the clock is on the wall, घड़ी जो है वो दीवार पर है। अब यहाँ पे आप ध्यान दो तो the clock में मेरा सब्जेक्ट हो गया और ये मेरा वर्ब हो गया, इसको छोड़ दो। ऑन the wall, दीवार पर, तो ये ग्रुप ऑफ वर्ड है जिसका एक सेंस बिल्कुल सही निकल रहा है, दीवार पर एकदम परफेक्ट इसका सेंस निकल रहा है, इसलिए इसको हम यहाँ पर कहेंगे phrase. क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई सब्जेक्ट नहीं है। अगर आपको सारा इसको क्लॉक को भी जोड़ लो, इसको भी ले लो, तो भाई ये सेंटेंस बन गया पूरा, तो उसको हम सेंटेंस बोलेंगे। क्लियर? तो ग्रुप ऑफ WORDS में ये आपका एक phrase रहा। अब ये कौन सा वाला phrase है? ये नाउन phrase है। आपका नाउन phrase क्यों है ये बताऊंगा मैं phrase वाले पूरे सेशन में, आपको समझा दूंगा अच्छी तरीके से। फिर आगे देखते हैं एक और sentence, the flag of India. अगर मैं बात करूं the flag of India, Bharat का झंडा, तो क्या यहाँ पे कोई वर्ब है अभी फिलहाल? नहीं। कोई सब्जेक्ट है? जी नहीं है। सब्जेक्ट और वर्ब की यहाँ पे मिसिंग है, तो ये आप, लेकिन निकाल तो पूरा सेंस रहा है, आर्टिकल भी, नाउन भी, प्रपोजिशन भी और एक और नाउन है। तो ग्रुप ऑफ WORDS कुछ भी हो सकता है, कॉम्बिनेशन का, शब्दों का समूह कुछ भी हो सकता है, वर्ब भी हो सकता है, प्रपोजिशन भी हो सकता है, एडवर्ब भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन सब्जेक्ट नहीं होना चाहिए। सब्जेक्ट बात समझ आ रही है? वर्ब से पहले सब्जेक्ट होता है ना, तो वर्ब और सब्जेक्ट अगर हो तो अपना वो clause बन सकता है, वो अपना सेंटेंस बन सकता है। तो यहाँ पे देखिए ना सब्जेक्ट है ना ही कुछ है ये, लेकिन सेंस पूरा निकाल रहा है, ये कहलाएगा phrase. ओके, देयर इज ए हाउस, एक घर है, बिल्ट ऑफ स्टोन, पत्थर का बना हुआ, पत्थर का बना हुआ, सेंस पूरा निकल रहा है, इसलिए ये यहाँ पर आपका कहलाएगा phrase. अब आप कहोगे सर यहाँ पर ए हाउस की phrase नहीं है, भाई यहाँ पर एक शब्द ये, एक शब्द ये, लेकिन दोनों का मतलब एक ही है, घर। क्लियर। लेकिन यहाँ पे तीन अलग अलग वर्ड हैं और तीनों मिलकर के एक नया शब्द बना रहे हैं, बना हुआ घर या फिर पत्थर का बना हुआ, तो ये आपका कहलाएगा phrase. और देखो अभी क्लियर होगा, धीरे धीरे करके सब चीज़ क्लियर होगी। ये clause क्यों नहीं है, ये सेंटेंस क्यों नहीं है, मैं सब बताऊंगा अभी, परेशान मत होइए। He does not make a noise, does not अगर मैं साइड से कर दूँ तो मेक अ नॉइस एक phrase है, ये आपको पहले से मालूम है, ये आपको अच्छी तरीके से मालूम है। तो यहाँ पर मेक अ नॉइस शोर मचाना एक Complete phrase है, तो ये आपका कहलाएगा phrase. बाकी का ये, ये सेंटेंस एक Complete है, एक सेंटेंस ये Complete अपने आप में, एक सेंटेंस ये, लेकिन बस यहाँ पर ये phrase है क्योंकि इसका कोई सब्जेक्ट नहीं है, यहाँ पे कोई वर्ब नहीं, नहीं तो बन जाता है ये सेंटेंस। तो देखते हैं it has been raining since morning, तो इट मेरा सब्जेक्ट हो गया, हैज़ बीन रेनिंग ये पूरा एक वर्ब, दो वर्ब, तीन वर्ब लगा, यानी कि वर्षा हो रही है। हैज़ बीन रेनिंग का मतलब वर्षा हो रही है, तो ये आपका एक वर्ब का phrase है, यानी phrase है, वर्ब वाला phrase है, नाउन वाला phrase है, noun phrase, adjective phrase, adverb phrase, verb phrase, ऐसे दस तरीके आपके phrases होते हैं, बिल्कुल पर्सन होते हैं, सब बताऊंगा मैं आपको। सिंस मॉर्निंग का यहाँ पे कोई लॉजिक नहीं, फिलहाल यहाँ पर ये आपका एक phrase रहा। फिर इसके बारे में बात करूँ अगर clause की, तो clause किसको कहते हैं? कम से कम एक सेंटेंस और एक फाइनाइट वर्ब। फाइनाइट वर्ब वो होती है जो सब्जेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होती है, ही है तो गोज हो जाएगा, पास्ट टेंस है तो वेंट हो जाएगा। तो एक सब्जेक्ट कम से कम और एक वर्ब, कौन सी वर्ब? फाइनाइट वर्ब अगर अपने पास, तो वो अपनी clause होगी, वो सेंटेंस भी हो सकता है, डिपेंड करता है। अगर एक सब्जेक्ट और एक फाइनाइट वर्ब पूरा सेंटेंस बना रही है, पूरा सेंस दे रही है, जिसके लिए हमें कोई दूसरे शब्द की जरूरत ना पड़ रही हो, कोई फीलिंग ना हो रही दूसरे सब्जेक्ट की, दूसरे शब्द की, तो वो आपका कहलाता है सेंटेंस। और अगर मैं एक सब्जेक्ट और एक वर्ब ले लूँ और मुझे उसमें कोई कमी फील हो, तो वो आपका कहलाता है clause. ये कह सकते हैं एक सब्जेक्ट और एक प्रेडिकेट मिलकर के बनाते हैं clause. That does not have complete sense. Clause की बस एक ही पहचान है, क्योंकि सब्जेक्ट और प्रेडिकेट या फिर सब्जेक्ट और वर्ब मिलकर के सेंटेंस भी बनाती हैं और आपका clause भी बनाती हैं। अगर उसका मीनिंग Complete नहीं है और वो डिपेंड है किस पर, प्रिंसिपल Clause पर, तो वो कहलाता है आपका clause. वहाँ पर कैसे कहलाता देखिए, सबसे पहले तरीका clause का एक फॉर्म होता है, जैसे सब्जेक्ट अपने पास है और ट्रांजिटिव वर्ब अगर अपने पास है। ट्रांजिटिव वर्ब वो वर्ब होती है जो अपने साथ ऑब्जेक्ट को लाती ही लाती है, बिना ऑब्जेक्ट के वो रह नहीं सकती है। कैसे? I called, मैंने पुकारा, तो सब्जेक्ट आ गया, वर्ब आ गया, तो मैंने पुकारा को आपको किसको पुकारा, क्या पुकारा, तो किसको पुकारा, क्या पुकारा, एक फीलिंग आ रही है वहाँ पर, तो ये यहाँ पर होम का आंसर आया, किसको पुकारा भाई, क्या पुकारा, तो ये सेंटेंस आपका यहाँ पर कहलाएगा clause. अगर इसी जगह मैं लिखूं आई गो, मैं जाता हूँ, तो आप क्या और किसको का आंसर यहाँ पे नहीं आ रहा। मैं जाता हूँ, ये सेंटेंस Complete है अपने आप में। एक वर्ड दो वर्ड, एक वर्ड दो वर्ड, दो शब्द यहाँ पर हैं, दो शब्द यहाँ पर हैं, लेकिन इसमें होम का फीलिंग आ रही थी, लेकिन इसमें सेंटेंस Complete है यहाँ पर। अब आप ये मत कहना कि कैसे जाते हो, कहाँ जाते हो, कब जाते हो। मैं बात कर रहा हूँ जब भी आपको एक सेंटेंस में एक सब्जेक्ट और एक वर्ब मिले, ट्रांजिटिव वर्ब, और इस ट्रांजिटिव वर्ब में अगर हम व्हाट और होम से क्वेश्चन करें तो ये अपनी ट्रांजिटिव वर्ब होगी ना। तो देखिए गोज आपकी यहाँ पे जो मैंने गो लिखा था, गो आपकी ट्रांजिटिव वर्ब कहाँ है, तो इंट्रांजिटिव वर्ब है। इंट्रांजिटिव वर्ब अगर अपने पास है तो वो सेंटेंस Complete है, और ट्रांजिटिव वर्ब है और उसके समय कोई ऑब्जेक्ट नहीं है तो वो बन जाता है Clause. आई थिंक आपको अब बात समझ में आ गई होगी। अगर मैं बात करूँ दूसरा पैटर्न की तो अपने पास एक कंजंक्शन होगा, एक सब्जेक्ट होगा और एक वर्ब होगा, और ऑब्जेक्ट हो भी सकता नहीं हो सकता, कोई दिक्कत नहीं। अगर अपने पास सब्जेक्ट और वर्ब है, भले ही आगे कुछ भी हो या ना हो, कोई दिक्कत नहीं है, भले वो सेंटेंस हो Complete, कोई दिक्कत नहीं है। अगर पहले कंजंक्शन लग गया है तो समझ लेना ये स्ट्रक्चर अपना बन जाएगा तुरंत जा कर के Clause. कैसे? जैसे कि इफ़ यू कम, तो यू कम टू मी, अगर तुम मेरे पास आते हो। अगर मैं इसको इफ़ हटा दूं यहाँ से तो यू कम टू मी, तुम मेरे पास आते हो, सेंटेंस Complete है। लेकिन मैंने इसके आगे लगा दी इफ़, यदि तुम मेरे पास आते हो तो, तो आप कहोगे क्या होगा, यानी कि इफ़ मैंने लगा दी तो यहाँ पे सेंटेंस और डिमांड कर रहा है कि इसके बाद क्या होगा, इसके बाद क्या होगा। तो देखिए अगर आपके मन में क्वेश्चन ना आए कि इसके बाद क्या होगा, मैं तो इतनी बात पूरी मानता हूँ, तो यहाँ पर आपको ये बात समझनी है कि कंजंक्शन अपने पास है, सब्जेक्ट भी है और वर्ब भी है और बाकी का ऑब्जेक्ट हो भी सकता नहीं हो सकता, कोई दिक्कत नहीं है। अगर किसी सेंटेंस के ठीक आगे कंजंक्शन लग गया तो वो भी आपका कहलाता है Clause. क्लियर? अब बात करते हैं सेंटेंस की। A group of word words expressing a statement, a question और एन ऑर्डर। कोई भी शब्दों का ऐसा समूह जो कोई बात बता रहा हो, कोई प्रश्न कर रहा हो या कोई ऑर्डर दे रहा हो, मतलब एक सेंटेंस Complete हो, सेंस पूरा होना चाहिए, तो वो कहलाता है सेंटेंस। जैसे कि इस चीज़ और याद रखिए कि सेंटेंस अगर कोई अपने पास है तो उसके लास्ट में फुल स्टॉप, क्वेश्चन मार्क या एक्सक्लेमेशन मार्क आना कंपलसरी होता है। जैसे कि ही रन्स, वह दौड़ता है, तो सेंटेंस अपनी Complete है। आप कहोगे सर I called में भी था, मैं फिर से बता रहा हूँ ये वर्ब कैसी है, intransitive verb. Intransitive verb sentence अपने आप में Complete बना देती हैं, तो ही रन्स सेंटेंस अपने आप में Complete है। हाउ आर यू, आप कैसे हो, सेंटेंस Complete है। हाउ फास्ट ही इज़, यहाँ पे तो एक्सक्लेमेशन मार्क आया, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आया था, वह कितना तेज है, सेंटेंस Complete है। अब मैं बात करूँ phrase में, clause में और सेंटेंस में डिफरेंस, तो बात करते हैं phrase के बारे में। जैसे मेक ए नॉइज, शोर मचाना, शब्दों का समूह लेकिन सब्जेक्ट यहाँ पर नहीं है, तो सेंटेंस अपना कहलाएगा या ये यहाँ पर phrase. अब आप कहोगे सर यहाँ पर ये देखने में इम्परेटिव सेंटेंस भी लग रहा है, जैसे कि यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे यू लिख दूँ ऐसे ब्रैकेट में, तो यू मेक ए नॉइज, तुम शोर मचाते हो।
मैं फिर से समझा दे रहा हूँ आपको, यहाँ पे फुल स्टॉप यहाँ पे हटा दीजिए, केवल मेक ए नॉइस को समझिए। मेक ए नॉइस का मतलब शोर मचाना यहाँ पर है, ये मैं phrase बता रहा हूँ। अगर मैं डायरेक्ट ही सेंटेंस की जगह पे लिख दूँ तो ये अपने आप में एक इंपरेटिव सेंटेंस भी है। यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन आपको लगेगा। फिलहाल मैं ये समझा रहा हूँ, यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं है मान के चलिए, तो अपना ये phrase है। जैसे हैव बीन प्लेइंग, खेल रहा है या खेल रही है या खेल रहे हैं, तो ये आपका एक phrase है, verb phrase है। इन ए नटशेल, संक्षेप में, तो ये अपना एक ग्रुप ऑफ वर्ड है जो एक सेंटेंस एकदम, सॉरी, एक सेंस सही निकाल रहा है। तो संक्षेप में अगर मैं इसी जगह बात करूँ Clause की, तो जैसे कि I made, आपको क्या बनाया फिर, तो व्हाट का क्वेश्चन निकल रहा है, क्योंकि मेड आपका ट्रांजिटिव वर्ब है ना, तो ये आपका Clause बन गया ये sentence. If you make it, ये सेंटेंस ही Complete, लेकिन इसके आगे कंजंक्शन आ गया, तो ये अपना बन गया ये वाला ऐसा clause. I would sell it, तो ये सेंटेंस आपका Complete है और Complete सेंटेंस प्रिंसिपल Clause भी कहलाते हैं। जबकि ये सेंटेंस इतना वाला पार्ट if से लेकर के और इट तक ये आपका कहलाएगा Clause, और पूरा का पूरा ये अपने आप में एक सेंटेंस है, ये पूरा का पूरा अपने आप में एक सेंटेंस, क्यों इसके लास्ट में लगा है फुल स्टॉप। दूसरी बात, किस टाइप का सेंटेंस है, तो ये आपका कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, यहाँ पर ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। Clauses के बारे में, सेंटेंसेस के बारे में डिटेल में आपको मिल जाएगा अभी आगे। फिर मैं बात करता हूँ एक और सेंटेंस के बारे में, तो जैसे I can get the job, मैं जॉब प्राप्त कर सकता हूँ, सेंटेंस Complete सेंस दे रहा है। No one is in this competition, इस प्रतियोगिता में, प्रतिस्पर्धा में कोई भी नहीं है, तो ये सेंटेंस एक Complete है। He started making a noise, he started making a noise, उसने शोर मचाना शुरू कर दिया। ये सेंटेंस देखिए अपने आप में Complete है, तो Complete सेंटेंस को हम लोग प्रिंसिपल Clause भी कहते हैं, ठीक है। बिकॉज ही वॉज अफ्रेड, क्योंकि वह डरा हुआ था, तो देखिए ये एक सेंटेंस अपने आप में Complete है, लेकिन इसके आगे आगे आ गया बिकॉज, कंजंक्शन आ गया। जब भी किसी सेंटेंस के आगे कंजंक्शन जुड़ जाए तो वो कंजंक्शन से लेकर के और आखिरी तक बन जाता है Clause. अब ये यहाँ पे कौन सी Clause है ये आप लोग कमेंट में बताइए मुझे। तो ये देखिए पूरा एक सिंगल सेंटेंस जिसमें एक Clause से बना हुआ है और ये आपका कहलाएगा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। बात करें इन तीनों में डिफरेंस, तो यहाँ पे देखिए ये आपके ग्रुप ऑफ WORDS है, लेकिन यहाँ पे सब्जेक्ट की मिसिंग इसलिए ये कहलाएंगे phrase. इसमें ऑब्जेक्ट की कमी है इसलिए आपका कहलाएगा Clause. यहाँ पे कंजंक्शन आ गया इसलिए ये वाला पार्ट केवल ये वाला कहलाएगा आपका Clause और ये वाला कहलाएगा Complete सेंटेंस। लेकिन प्रिंसिपल Clause इसको यहाँ पर कहेंगे क्योंकि इसके साथ में जुड़ा हुआ, अकेला होता तो ये सेंटेंस Complete होता है। यहाँ पे देखिए ये, ये Complete सेंस दे रहे हैं, जबकि इस वाले सेंटेंस में ये तो है तो सेंटेंस पूरा, लेकिन ये वाला पार्ट अपना कहलाएगा Clause क्योंकि इतने हिस्से में Clause जुड़ गया है, एक कंजंक्शन जुड़ गया है। तो ये तीनों में डिफरेंस रहा। इस ऐसे phrase, clause और sentence हम लोग डिफरेंस समझ सकते हैं। अब phrase कितने टाइप के होते हैं, Clause कितने टाइप के होते हैं, सेंटेंसेस कितने टाइप के होते हैं, जिसमें से मैं सेंटेंस कितने टाइप के होते हैं मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में स्टार्टिंग की दूसरे तीसरे नंबर वीडियो में बता चुका हूँ। और उसका phrase और Clause में क्या डिफरेंस होता है वो भी आपको डिटेल में जल्दी ही मिल जाएगा, तब तक आप लोग जुड़े रहें।